ओम शान्ति, ओम शान्ति, ओम शान्ति 25 अप्रेल 2022 के इश्वरिय माहवाक्य है बाबाने मुरली के माहवाक्यों मैं मीठी मीठी प्यारी प्यारी बच्चों से कहा मीठी बच्ची पूरानी देह और देह के संबंधी जो एक दो को दुख देने वाले हैं उन सब को भूल एक बाब को याद करो स्रेमत पर चलो प्रश्ण मुरली का बाब के साथ साथ वापस चलने के लिए बाब की किस स्रेमत का पालन करना पड़े? उत्तर में बाबा ने कहा बाब की स्रेमत है बच्चे पवित्र बनो ज्यान की पूरी धारण कर अपनी कर्मातीत वस्था बनाओ तब साथ साथ वापस चल सकेंगे कर्मातीत नहीं बने तो बीच में रुख कर सजाएं खाने पड़ेंगी कयामत के समय कई आत्माएं शरीर छूड भटकती हैं और आप जानते होंगे क्यों भटकती हैं क्योंकि उनके लिए कोई दूसरा शरीर आत्मा के लिए मोकरर नहीं होता क्योंकि जब बाबा केते हैं सजाएं खानी पड़ेंगी अब कयामत का समय है सब का वानी से परे जाने का समय है सब का वान प्रस्था वस्था है कोई भी उमर का कभी भी कैसे भी किसी भी घटना का शिकार हो जाता है इतने आर्थकवैकादी आते हैं इतने सारे सुनामी आदी आने वाले समय में ये प्राकरतिक आपदाएं जो प्राकरतिके द्वारा पेपर आएंगे उसकी दौरान जब इखटे होलसेल में मौते होती हैं तो हर एक आत्मा को तुरंथ ही दूसरा शरीर नहीं मिलता और वो कुछ एक समय तक आत्माएं यहां ही भटकती हैं और वो ऐसा समझती कि मेरा ही शरीर है और किसी के शरीर को अपना बना करके उसमें अपना घर करने के कोशिश करती है उसे ही फिर प्रेत आत्मायादी कहते न तो यही बात बाबा मुरली में कह रहे हैं कि कयामत के समय कई आत्माय शरीर छोड़ भटकती हैं क्योंकि उनको कोई दूसरा शरीर नहीं मिलता है इसलिए बाबा केते साथ में जाने की वजाए यहां ही पहले सजाबोग हिसाब चुक्तू करती है इसलिए बाब की स्रीमत है बच्ची सिर्पर जो पापों का बोज़ा है पुराने हिसाब किताब है अब बाबा केते हैं यहां कमाया यहीं खाया वो भी तो काम नहीं बनेगा एक तो हमारे सर के ऊपर 63 जन्मों के जन्म जन्म के पाप है जन्म जन्मान्तर के दूसरा इस जनम के जो है तीसरा आने वाले सतियूग के लिए आने वाले कल्पों के लिए हमें जमा भी करना है तो आपको कितना अधिक चाहिए होगा बाबा केते हैं जो पापों का बोज़ा है पुराने हिसाब किताब है सब योगपल से भस्म करो तब तो कर्मातीत होंगे तब तो फिर जाएंगे गीत है ओदूर के मुसाफिर अभी तुम ब्राम्हनों की बुद्धी से सर्व ब्यापी का ज्ञान तो निकल गया है यह तो अच्छी रेती समझाया जाता है कि परमपिता प्रमात्मा प्रचापिता ब्रम्हा द्वारा नई रचना रचते हैं वह ठहरा रचेता जिसको प्रमात्मा कहा जाता है यह भी बच्चे चानते हैं कि वह आते हैं आकर बच्चों को अपना बनाते हैं माया सेलिबरेट करते हैं पुरानी देह सहित जो भी मित्र संबंधी आदी है जो एक दो को दुख देने वाले हैं उनको भूलना है जैसे बाबा कहते हैं जिस तरह से अब कैसे यह सब हम भूलेंगे जैसे कोई बूढ़ा होता है तो उनको मित्र संबंधी आदी कहते हैं राम चपो किसी का जब उमर हो जाता है पचास साथ वर्ष क्याई हो जाता है तो कहते हैं न कि अब तुम्हारा सिर्फ उ सिर्फ इतना ही काम है कि एक जगह बैठो आराम से रहो खाओ पियो और राम नाम जाप करो ऐसे कहते हैं राम जब अब वह भी जूट ही बताते हैं ना खुद जानते हैं ना उनकी बुद्धी में परमात्मा की याद ठहरती है समझते हैं परमात्मा सर्व ब्यापी है एक तरफ गाते हैं दूर के मुसाफिर आत्मा एं दूर से आकर शरीर धारण कर अपना अपना पाट बचाती हैं यह सब बातें मनुश्यों के लिए ही समझाई जाती हैं बाबा केते हैं मनश शिव का मंदिर बनाते हैं बनाते हैं पूजा करते हैं फिर भी यहां वहां ढूंडते रहते हैं बात समझने की है कह देते हैं हमारे तुम्हारे सब में ब्यापक है जब हमारे तुम्हारे में ब्यापक ही है तो क्या जर्वत है इतना दूर दूर तीर्थों के लिए जाने का, मंदिरों में दर्शन करने का, जब सब में ही हैं, तो खुद में देख लो, तो भाबा कहते हैं, जानते कुछ भी नहीं है, हर तरफ जूट ही ही जूट है, मंदिर बनाते हैं, वहां पूजा करते हैं, और फिर कह देते हैं कि तुम्हारे हमारे में सम्न ब्यापक है उनको आरफन कहते हैं धनी को ना जानने वाले बबाबा कहते हैं आरफन होते हैं इसलिए यहां वहां ढूरते हैं याद करते हैं भगवान परंतु जानते नहीं, हाथ जोडते हैं, समझते हैं वह निराकार है, हमारी आत्मा भी निराकार है, यह आत्मा का शरीर है, परंतु आत्मा को कोई भी जानते नहीं. कहते भी हैं भरकोटी की बीच चमकता है अजब सितारा अगर स्टार है तो फिर इतना बड़ा लिंग क्यों बनाते हैं आत्मा में ही 84 जन्मों का पाट भरा हुआ है यह भी नहीं जानते हैं इधर उधर ढूमती धक का हाती रहते हैं सब को भगवान कहते हैं बदरीनात भी भगवान, कृष्ण भी भगवान, पत्था ठिकर में भी भगवान, पांचतत में भी भगवान तो फिर इतना दूर दूर ढूनने क्यों जाते हैं जो हमारे देवी देवता धर्मवाला नहीं होगा वह ना ब्रामण बनेगा और ना उनको धार्ना होगी वह ऐसे ही अच्छा-च्छा कहते रहेंगे बाप कहते हैं बच्चे, मैं तुमको साथ ले चलूँगा जब तुम स्रेमत पर चल, पहले पवित्र बनेंगे जान की धार्ना करेंगे अपनी करमाती तवस्था बनाएंगे तभी मेरे साथ साथ घर पहुचेंगे नहीं तो बीच में रुखकर बहुत कड़ी सजा खानी पड़ेगी मरने के बाद कई आत्माएं भटकती भी हैं जब तक शरीर मिले तब तक भटकती हुई सजा भोगेंगी यहां बहुत गंदगी हो जाएगी कयामत के समय पापों का बोज़ा बहुत सिरपर है सबको हिसाब किताब तो चुकतू करना है कोई बच्चे तो अभी तक भी योग को समझते नहीं है एक मिनिट भी बाप को याद नहीं करते तुम बच्चों को घड़ी-घड़ी कहा चाता है बाबा को याद करो क्योंकि सिरपर बोज़ा बहुत है और हम कई बार ऐसा भी समझते हैं अरे कहां कब बोज़ बाबा कहते तुमको भल इस जनम में छे वर्ष की आयों से पता रहता है कि आपने किसी के साथ कुछ गलत किया तो नहीं किया है नहीं किया जो भी वो आपको मेमोरी रहती है लेकिन कोई इस जनम की बात अकेले नहीं है दुआ पर से अब तक कितने जनम हुए कितने वर्ष हुए जब हमें इस अंतिम जनम का इस एक जनम का अच्छे से याद नहीं रहता, तो बच्चे तुमको कैसे पता? कि तुम पिछले जनमों कोई बारे में जानते हो कि तुमने कोई पाप नहीं किये? वही पाप अभिकर्म, वही तुम्हारे द्वारा किसी घटना को अंजाम दिया हुआ हो, तो वही तुम्हारे साथ में ये जो दुखसुख है, उनका ही कारण है, वही कारण है, तो ये सब बाबा कहते हैं, अगर मेरे तरफ बुद्धी रहेगी, मुझसे योग लगा रहेगा, तो तुम्हारे पाप विनाश भी होते जाएंगे, पाप कड़ते भी जाएंगे, तुम कर्मातीत विकारों से भी मुक्त होते चले जाओगे, और तुमको पता भी नहीं चलेगा, आएगा, लेकिन तुम्हारे उपर वो बोज बन कर रहा नहीं रहेगा, और प्रमात्मा जो जैसा है, वैसा हमारे में आते जाते हैं, अब कई-कई समझते हैं और उनको याद करने से क्या होगा, तो प्रमात्मा कहते हैं, जो मेरे में हैं, वो तुम्हारे में आ जाएंगे, गुण, है न, मेरे जैसा तो नहीं, लेकिन मेरे समान तो बन जाएंगे, अब वो है ही निराकार, जब हम खुद को निराकार समझेंगे, निराकार स्थिती में स्थित रहेंगे, तो हमारे जो देह से संबंध बने हुए हैं, जो दुख सुख का कारण हैं, वो सब हमें लाइट महसूस होने लग जाते हैं, हलका, हम शरीर से नियारा खुद को जब तो हमें सब चीजें ओची दिखती हैं, छोटी दिखती हैं, अब वो प्रेम का सागर है, आत्मा शांत स्वरूप है, तो आपका शांती का जो स्वरूप है, उस स्वरूप में आप खुद को अनभो करेंगे, तो वैसा आप बनना शुरू हो जाएंगे, तो यह बाहर से नहीं अंदर से शुरू हो जाती है, तो यहां बाबा बही कहते हैं, कि बाहर कुछ भी नहीं है, सब अंदर है, और अंदर वो आत्मा बैठी है, उसका भी ज्यान मैं आकर के देता हूं, मैं खुद का भी देता हूं, और मुझे भी समझना होता है, और तुम खुद को भी समझना ह तो इस तरह बाप समझाते हैं कि कोई-कोई बिल्कुल याद नहीं करता एक मिनिट भी तुम बच्चों को घड़ी-घड़ी कहा जाता है बाबा कहते हैं कि जन्मों का सरपर बोजह है, मनुष्य कहते हैं परमात्म सर्व ब्यापी है, फिर भी तीर्थों की तरफ कितना भटकते हैं समझते हैं यह सब कर्मकांड आदी करने से हमको परमात्मा से मिलने का रास्ता मिलेगा बाब कहते हैं पतित भरष्टाचारी तो मेरे पास पहुँच भी नहीं सकते कहते हैं फलाना पार निर्वान गया, परनतु यह गपोड़े हैं गपोड़े मारते हैं, जाता कोई भी नहीं है अभी तुम चानते हो भक्ति मार्ग में कितने धक्के खाते हैं मंदिरों की लाइन में लगते हैं, घंटों बारा बारा, दो दो तीन तीन दिन तो लाइन में लग करके दर्शन कैसे होते हैं, जो दर्शन करने जाते हैं, वो अच्छी तरह इस बात को फील करने के साथ साथ वह सब याद कर सकते हैं, बाबा केते हैं, भक्ती मार्ग में कितने धक्के खाते हैं, यह सब शास्तरादी पढ़ते पढ़ते मनुशियों को गिर चल, पवित्र बनेंगे और अच्छी तरह बढ़ेंगे तो स्वर्ग में चलेंगे, नहीं तो इतना उच पद पाने ही सकेंगे, प्रदर्शने के कितनी सर्विस चलती है, अब यह सर्विस बढ़ती जाएगे, अभी और जास्ती बढ़नी है, गाउं गाउं में जाएंगे, य यह है नई इन्विंशन, नई नई पॉइंट्स निकलती रहती हैं, जब तक जीना है, तब तक सीखना है, बाबा केती तुम्हारी एम आपजेक्ट है ही भविशे के लिए, यह शरीर छोड़ेंगे तो तुम जाकर प्रिंस प्रिंसस बनेंगे, स्वर्ग माना स्वर्ग, व मुद्र से निकलती है, बस अपना स्वरूप बदलती है उथल पाथल करके, यह मकान आदी सब कात्म हो जाते हैं, कहते हैं सूनी की द्वार का नीचे चली है, अब नीचे कोई जाती नहीं है बाबा कहते हैं, यह तो चक्रल चलता है, किसका? आत्मा का, इस अखंड का, अख अपना प्रक्रति स्वरूप बदलती है, और यह शरीर भी तो बदलता है, एक छोड़ दूसरा लेता, तो शरीर पांच तत्वों से बना हुआ है, इसलिए शरीर को प्रक्रति कहा गया है, और आत्मा को पुरुष कहा गया है, आत्मा पुरुष है, अभी आत्मा क्या बन ग तो यहां पर पूरे संसार में सबको गरहन लगा हुआ है, कौन से गरहन लगा है, रावड रूपी गरहन, माया रूपी रावड, पांच विकारों का गरहन, सबको लगा हुआ है, बहुत तमो प्रधानता है अभी, ऐसा कुछ होता नहीं है, कि नीचे चली जाती है, कोई दु फिरता है, और इस मनुश रूपी श्रष्टी का भी चक्रे से ही साइकल चलती रहती है, यह तीर्थ यात्रा आदि सब भक्ती मार्ग हैं, भक्ती है रात, जब भक्ती की रात पूरी होती है, तो ब्रह्मा आते हैं, दिन करने, द्वापर कल्यूग है ब्रह्मा की रात, फिर दिन होना चाहिए, तुम बच्चों में भी नंबर वार है, सब तो एक जैसा पढ़ना सके, भिन भिन दर्जे हैं, प्रदर्शने में देखो कितने आती हैं, पाँच दस हजार रोज आते हैं, फिर निकलते हैं कौन, कौन हैं, कोटों में कोई, कोई में भी कोई, लिखते है बाबा तीन-चार निकले हैं, जो रोज आते हैं, कोई साथ रोज का कूर्स भी उठाते हैं, फिर आते नहीं हैं, जो देवी देवता धर्म के होंगे, वही यहां ठहरेंगे, साधरन गरी भी निकलते हैं, साहुकार भी मुश्किल ही उठते हैं, ठहरते हैं, बाबा केते हैं बहुत मेहनत करनी पड़ती है, चिठी भी लिखते हैं, बलड से भी लिख कर देते हैं, फिर चलते चलते माया खा जाती है युद्ध चलती है, रावड जीत लेता है, बाबा कहते हैं युद्ध जब चलती है तो क्या होता है, रावड जीत लेता है माया के चंगुल में फ्वस करके हार हो जाती है तो वो जीत लेता है अपने को करमिंद्रियों को बाकि जो थोड़ा कुछ सुनते हैं वह प्रजा में चले जाते हैं बाबा ने कहा ना कि अगर थोड़ा भी सुन लेंगे बाबा के ज्यान को तो प्रजा में आ जाएंगे प्रजा भी तुछ चाहिए ना बाबा तो समझाते रहते हैं स्रीमत पर चलना है जैसे मामा बाबा और अन्य बच्चे पुर्शाथ कर रहे हैं महारतियों के नाम तो लिए जाते हैं ना पांडव सेना में कौन-कौन है उनका भी नाम बाला है तो कौरव सेना के भी मुख्य नाम बाला है मुख्य का नाम बाला है उसमें भी कौरव में भी और यरोपासी यादवों के नाम भी हैं, अक्वार में भी जुनामी ग्रामी है उनका नाम ढालते हैं, उन सब की परमपिता प्रमात्मा के साथ बिपरीत बुद्धी है, जिसकी परीत बुद्धी है वो बाबा का है, और जिसकी बिपरीत बुद्धी है वो विनाश का है, तो एक है हाय हा और एक है वाह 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 विनाश देखते हुए भी वाह वाह और एक जो है वो बाबा से प्रीधी नहीं अंतिम सनमय में है तो बाबा इस तरह आप समझाते हैं कि उन सब की परमपिता प्रमात्मा के साथ भी प्रीध बुध्धी है प्रमात्मा को जाने तब त रित रख नहीं सकते, घड़ी-घड़ी भूल जाते हैं, फिर पदभरेष्ट हो पड़ता है, जितना पाप रहता है, बाबा कहते हैं, उतना ही याद भी तो करना पड़े, तो नहीं करते तो पदभरेष्ट हो जाता है, अब जितना बाप को याद करेंगे, उतने भी कर्म वि होते हैं, यहां भी बच्चे नंबर बार हैं, ऐसे फिर साधारन प्रजा में नौकर चाकर जाकर बनेंगे, भरीड होएंगे पढ़ेंगे नहीं तो, पुरशार्थ नहीं करेंगे तो, आगे चलकर तुम सब साक्षात कार करेंगे, इश्वर को सर्वव्यापी कहना यह कोई सम नहीं हैं, इश्वर तो ज्ञान का सागर है, वही आकर तुम्हें ज्ञान दे रहे हैं, राजयोग भी सिखला रहे हैं, श्री कृष्न की आत्मा जिसने अब 84 जन्म पूरे किये हैं, अब वह राजयोग सीख रहे हैं, कितनी गुहां बाते हैं, इस समय सभी बाप को भूलने के कारण महान दुखी बन पड़े हैं, तुम बच्चे जानते हो, तुम बच्चे जितना जितना पुर्शार्थ करेंगे, उतनी तुम्हारे में, तुम्हारे अंदर से खामिया निकलती जाएंगी, बड़ी उची मन्जिल है, करोडों से आठ मुख्य निकलते हैं, फिर 108 की माला बनती है, फिर हैं, 16,000, यह भी भीती दी जाती है, पुर्शार्थ करने के लिए, बाबा कहते हैं, इस तरह जो पुर्शार्थ करने के लिए भीती दी जाती है, वास्तों में, 16,000 हैं नहीं माला, 16,000 हैं नहीं, माला है 108 की, उपर फूल, फिर दो यूगलदाना, नंबर वार विश्णू की माला बनती है, पुर्शार्थ कराने के लिए कितना समझाया जाता है, जो इस समय इस धर्म के नहीं होंगे, तो कुछ भी समझेंगे नहीं, स्वर्ग के सुख पानी के लायक ही नहीं, भल पुजारी बहुत हैं, वो भी आएंगे तो प्रचा में, प्रचा पद तो बाबा कहते हैं, जो प्रचा पद तो कुछ नहीं है, मम्मा बाबा कहते हो तो फॉलो कर मम्मा बाबा के तखत नशीन बनो, हाड़ फेल क्यों होते हो स्कूल में कोई बच्चा कहे कि हम पास नहीं होंगे तो सब कहेंगे यह डल है संसीबल बच्चे बहुत अच्छा पढ़ते हैं और उंच नंबर में आते हैं तुम बच्चे प्रदर्शनी में बहुत अच्छी सर्विस कर सकते हो बाथवा लायक बनना है, विद्वान आदी के सामने समझाने वाले भी हुश्यार चाहिए न, क्या पतक आप क्या कौन सा क्रोस कॉश्चन कर दें, यदि आपको पूरा नहीं है knowledge, तो बीच में कुछ कोईसी ने पूछ लिया तो आटक जाएंगे, तो सामने वाला तो आपको फिर बुद्ध ही समझेगा न, डल हेट समझेगा, बाबा केते फिर बिद्वान के सामने समझाने वाले भी तो शार्प बुद्धी ती की, बुद्धी वाले चाहिए हुश्यार, तो पहले-पहले तो यह निश्य कराया जाता है कि भगवान आया हुआ है, बुलाते हो, निश्य के रहने वाले आओ, हमको साथ ले चलो, क्योंकि हम बहुत दुखी है, सत्यूग में तो इतने सब मनुष्य होंगे ही नहीं, सभी आत्माय मुक्ति धाम में चले जाएंगे, जिसके लिए दुनिया इतनी भक्ति करती है, बाब कहते हैं, मैं सब को ले चलूँगा, स पुर्शार्थ करना है, जीवन मुक्ति में राजा रानी पद पाएं, ममा बाबा महराजा महराणी बनते हैं, तो हम क्यों ना पद पाएं पुर्शार्थ करने वाले चिप नहीं सकते, सारी राजधाने स्थापन हो रही है दैवी धर्म वाले जो भी है आएंगे जरूर विरादरी के लोगों को बाबा पूरे विश्प से खठा कर रहे है और अपनी और अपने बिजली के करंट के माफिक अपने तरफ खीच रहे है इतना जादू है बाबा मैं इतना जादूगर है जो रदनों का सोधा करता है और उसके बदले कुछ भी नहीं लेता है तो ममा बाबा राजरानी बनते हैं तो हम भी क्यों न पुरशाट करें बाबा को बच्ची पत्र लेखते हैं बाबा कभी कभी सेंटर पर आता हूँ, अब बच्ची के शादी कराने हैं, कोई ज्यानी लड़का लेकर दो तो शादी करावें, बच्ची कहें हम शादी नहीं करेंगी, बहुत बच्चीया मार खाती हैं, अब लाओं पर अत्या चार होते हैं, बाबा लिखते हैं, माबाप और बच्ची तीनों ही बाबा के पास आजाओ, तो बाबा समझाएंगे, आदरनी ये पिता श्री लिखते हो, तो आजाओ, पैसा नहीं हो, टिकेट के लिए तो वह भी मिल सकते हैं, सम्मू खाने से स्रीमत मिलेगी, कुमारी का घात तो नहीं करना है न, नहीं तो पापात् पडेंगे, बाब के स्रीमत पर चलकर पवित्र बनना पड़े, आच, मीठी मीठी, सीकीला धे बच्चों प्रती, मात पिता, बाब दादा का याद प्यार और गुड मोनी, रुहानी बाब की रुहानी बच्चों को नमस्ती, हम रुहानी बच्चों की रुहानी मात पिता, बाब दादा को याद प्यार और गूड मॉरिंग, शुक्रिया बाबा, मीठे बाबा, प्यारे बाबा, सबका साथी, सबका सहारा, धारणा के लिए मुख्य सार बाबा ने कहा, पहला जीवन मुख्त पद पाने का पुरशार्थ करना है, जैसे मा, बाब, महराजा, महरानी बन दूसरा बाबा ने कहा बाब से सच्ची प्रीत रखनी है। बाब दादा की विशिष देन संतुष्टता है। संतोशी माता जानते ना संतोश देने वाली कौन है वो। आत्मा है ना संगम उपर बाब दादा की विशिष देन संतुष्टता है। संतोशी आत्मा के लिए। उसे ऐसा ही समझो कि बेहधिये स्क्रीन पर काटून शो बा पपेट शो चल रहा है। माया वा प्रकरती का यह एक शो है जिसको साक्षी स्थिती में स्थिती हो। अपनी शान में रहते हुए संतुष्टता के स्वरूप में देखते रहो। तब कहींगे संतोशी आत्मा। आज का स्लोगन बाबा ने दिया। किसी भी प्रकार के डिफेक्ट से परे रहना ही पर्फेक्ट बनना है। माते श्वरी जी के अन्मुल महावाक्य पर्मात्मा का सच्चा बच्चा बनने कोई संशे में नहीं आना चाहिए। इश्वर का बनते सम्च ये बन गये हो तो ये बनने के बाद है ना भगवानों बाच बच्चों के प्रतिव बच्चे। जब परमात्मा खुद इस श्रिष्टी पर उत्रा हुआ है तो उस परमात्मा को हमें पक्का हाथ देना है लेकिन पक्का सच्चा बच्चा ही बाबा को हाथ दे सकता है इस बाप का हाथ कभी नहीं छोड़ना अगर छोड़ेंगे तो निधन का बन कहां जाएंगे जब परमात्मा का हाथ पकड़ लिया है तो फिर सुक्ष्म में यह संकल्प नहीं चाहिए कि मैं छोड़ दूँ वसंशे नहीं होना चाहिए पता नहीं हम पार करेंगे वा नहीं कोई ऐसे भी बच्चे होते हैं जो पिता को ना पैचानने के कारण पिता की भी परवाह नहीं है अगर ऐसा खयाल आया तो ऐसे नालायक बच्चे की संभाल पिता कैसे करेगा फिर तो मानू ही गिरा की गिरा क्योंकि माया तो गिराने की बहुत कोशिश करती है क्योंकि परिक्षा तो अवश्य लेगी कि कितने तक योध्या रुस्तम पहलबान है अब यह भी जरूरी है जितना जितना हम प्रपो के साथ रुस्तम बनते जाएंगे उतना माया भी रुस्तम बनहम को गिराने की कोशिश करेगी जोड़ी पूरी बनेगी जितना प्रभो बलवान है तो माया भी उतनी बलवानी दिखलाएगी परन्तु अपने को तो पक्का निश्य है आखरीन भी प्रमात्मा महान बलवान है आखरीन उनकी जीत है स्वांसों स्वांस इस विश्वास में स्थित होना है माया को अपनी बलवानी दिखलानी है वह प्रबु के आगे अपनी कमसोरी नहीं दिखाएगी बस एक बारी भी कमसोर बना तो खलास हुआ इसलिए भल माया अपना कोर्स दिखलाए परन्तु अपने को माया पती का हाथ नहीं छूड़ना है वो हाथ पूरा पकड़ा तो मानो उनकी विजय है और वो हाथ आपको ऐसे नहीं दिखेगा जैसे आप अपने लौकिक पिता का पकड़ते हैं या अपने लौकिक मा का या कोई साथी संगी का वो तो सिर्फ उसकी याद से आपको ऐसा अनुभव होगा आपके अंदर में ऐसा बल भरता जाएगा कि आपको लगेगा कि वो माया पती का हाथ हरशन हर पल मेरे साथ बंधा हुआ है और मुझे बहुत कड़े से पकड़े हुआ है आपको भी भी किसी भी मुश्किल में पड़ोगे तो गिरनेंगे नहीं हिलेंगे लेकिन वापस अंगद के समान अंगद कौन था उसके पैर को क्यों नहीं हिला पाए क्योंकि बाकि सब रहंकारी थे और वो एक था जो धरन निश्य था जिसकी वज़े से उसका पैर हिला नहीं पाए वो राम का नाम लेकर के उसको निश्य था और ये सब एहम में थे एहम हार गया निश्य जीत गया तो यहीं बात है हाथ नहीं छोड़ना है वो हाथ पूरा पकड़ा तुमानो उनकी वीचे है जब प्रमात्मा हमारा मालिक है तो उनका हाथ छोड़ने का संकल्प नहीं आना चाहिए हमारा शहनशाह कौन है सितारों की दुनिया का रहने वाला राजा माराजा बनाने वाला हम बच्चों को सर्ताज बादशाह बादशाहों का भी बादशाह जर्वशक्ति मान बाप हमारा मालिक है तो उनका हाथ छोड़ने का संकल्प नहीं आना चाहिए अगर हाथ छोड़ा तो बड़ा मोर्क ठेरा इसलिए प्रमात्मा कहता है बच्ची जब मैं खुद समर्थ हूँ तो मेरे साथ होती तुम्हें भी समर्थ अवश्य बनेंगे समछा बच्ची आच्छा ओम शान्ति ओम शान्ति मामा ओम शान्ति सबी भाई बेनों को ओम शान्ति बाप दाधा को शुक्रिया शुक्रिया झाल शान्ति समर्ष लोगनु समर्थ तुम्हें भाई बनेंगे